Hey guys, how you, hope कि आप अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में हम बताएंगे polytechnic course kya hai, वो भी हिंदी में, और कौन से लोगों को करना चाहिए, क्या 12th के बाद polytechnic करना चाहिए, क्या 10th के बाद polytechnic करना चाहिए। इस पूरे वीडियो में डिटेल में इसी के बारे में बात करेंगे। उससे पहले वीडियो में आप आगे बढ़े, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा। बहुत सारे लोग बेल आइकन को नहीं हिट करते, जिससे उनको नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है। तो चलिए बात करते हैं polytechnic क्या है। मैं आपको बता दूं, polytechnic एक थ्री इयर्स डिप्लोमा कोर्स है और टू इयर्स डिप्लोमा कोर्स है। इसमें एडमिशन का प्रोसेस जो है वो सबसे पहले हम बता दें, मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें क्या चाहिए। अगर आप polytechnic करने जाते हो तो जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो 10th है। 10th के बाद जो polytechnic है वो थ्री इयर्स का कोर्स है। थ्री इयर्स आप polytechnic करोगे, उसके बाद आप जॉब के लिए जाओगे। अब दूसरा आप लोग पूछोगे कि ये सर दो साल का polytechnic क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि जो टू इयर्स का polytechnic होता वो 12th के बाद या आईटीआई के बाद आप आ सकते हो। अगर आपने 12th किया तो डायरेक्टली आप सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हो, तो आपके लिए polytechnic सिर्फ दो साल का होगा। उसके अलावा अगर आपने आईटीआई भी किया हुआ है तो भी आप डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हो, आपके लिए दो साल का होगा। तो इस तरह से ओवरऑल देखा जाए तो polytechnic अगर आप सही से करते हो, अच्छे से करते हो, तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होती चली जाएंगी। अब polytechnic आपको पता चल गया कितने साल का कोर्स है, क्या क्वालिफिकेशन है। अब बात आती है कि polytechnic जो है वो 12th के बाद करें या 10th के बाद। और देखो, अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है कि मतलब घर में बहुत प्रॉब्लम है या चीज़ें सही से नहीं हो रहा है, हो रही हैं, तो मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा कि polytechnic जो है आप 12th के बाद ही करें। ऑल्दो 10th के बाद दिया गया, लेकिन 10th के बाद उतनी सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आती। जब आप पास आउट हो गए ना, तब ये बात आपको समझ में आएगी जो मैं अभी बता रहा हूँ। जब आप पास आउट हो गए तब आपको समझ में आएगी। तो मैं 10th के बाद polytechnic, अगर आपके फैमिली में दिक्कत है, परेशानी नहीं आगे पढ़ा पाएंगे, तो बिल्कुल आप करने चाहिए बेझिझक। लेकिन हाँ, एक बात याद रखिएगा, वहाँ जा करके आप अच्छे से पढ़ाई करोगे, मन लगा के पढ़ाई करोगे, जिससे कि आपका करियर आगे जाए, जिससे कि आप आगे जा सको। ये नहीं कि भैया बस इसी तरह से है। तो मन लगा के पढ़ाई करोगे, मन लगा करके आगे जाओगे, तो वहाँ से आपका करियर आगे जाएगा। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आपका करियर आगे बढ़ेगा। अगर आप मन लगा के नहीं पढ़ाई करते हो तो फिर करियर वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। दूसरी बात अब मैं बता दूं आप लोगों को, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और बताना चाहता हूं कि 12th के बाद polytechnic करने के बाद ना आपको कॉन्फिडेंस थोड़ा रहता है। एक तो एक साल आपका स्किप हो गया, दो साल ही बचा रहता है, तो दो सालों में लगता है कि हाँ नहीं, I can do. बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो 12th में आप पढ़ते हो ना, वही polytechnic पूरा फर्स्ट ईयर है। कुछ चीज़ें थोड़ा बहुत अलग है, पंद्रह, दस से पंद्रह परसेंट, बाकी चीज़ें एट्टी परसेंट तो आप ये समझ लो कि जो 12th में आप पढ़े हो सेम वही सब्जेक्ट, सेम वही टॉपिक, कुछ सब्जेक्ट भी रहते हैं इधर उधर से उठा करके आते हैं, तो दिक्कत कहाँ हो जाती है ना। तो polytechnic में ओवरव्यू टाइप में रहता है और आप डिटेल में 12th में पढ़ के आते हो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन जो 10th वाले होते हैं उनको मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब में दिक्कत होना फील हो जाता है। सिर्फ वो टेक्निकल जो सब्जेक्ट होते हैं उसमें बेटर कर जाते हैं, तो ये एक दिक्कत है।
उसके बाद अगर हम बात करें जॉब की, तो देखो polytechnic के बाद आपका अगर अच्छे कॉलेज में एडमिशन होता है, अच्छा रैंक आ जाता है, तो आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी काफ़ी ज़्यादा जनरेट होती है। भारत के अलावा कई बड़े-बड़े कंपनियों में, बाहर की कंपनियों में भी आप जॉब कर सकते हो, आपके लिए मल्टीपल अपॉर्चुनिटी है। तो आपको डिसाइड करना कि आपको इंडिया में जॉब करना, आउट ऑफ इंडिया जाना है या कैसे लेके अपने करियर को जाना है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से सोच समझ के डिसाइड करना पड़ेगा। जब ये सारी चीज़ें सोच समझ करके अच्छे से डिसाइड कर लोगे तो आपका करियर अच्छे डायरेक्शन में जाएगा और आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हम बात कर लें polytechnic में जॉब की या पैकेज की, तो जॉब या पैकेज की अगर हम बात करें तो इसमें जो पैकेज मिलता है, स्टार्टिंग की पैकेज पंद्रह से बीस हज़ार रुपये, मतलब अब तो तीन लाख चार लाख की पैकेज मिलने लगी है polytechnic में, मतलब बीस से पच्चीस हज़ार रुपये महीना भी आप कमा सकते हो स्टार्टिंग में। आगे चल के वो लाख रुपए महीने में भी कन्वर्ट होगा, लेकिन वक्त और टाइम दोनों लगेगा कि भाई इतना टाइम चाहिए, इतना वक्त चाहिए, तभी जाकर के ये चीज़ें होंगी। तो it's totally depend upon you guys कि how you can manage, how you can manage the things. So hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि polytechnic क्या है, कब करना चाहिए, 10th के बाद 12th के बाद कौन से लोग कर सकते हैं, वो भी मैंने आपको बता दिया है। अगर अब भी आपका डाउट क्लियर ना हुआ हो कि सर अब मुझे थोड़ा सा डाउट है, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ आप मेरी काउंसलिंग करें कि मुझे कब जाना चाहिए, कौन सा ट्रेड, तो आप लोगों को मैंने एक लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है, polytechnic वालों के लिए स्पेशल लिंक है, डायरेक्टली आप उस लिंक पर क्लिक करिए और मेरे से बात करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.